हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे Ackerman स्टीयरिंग गियर मैकेनिज्म के बारे में। ये ऑटोमोबाइल का एक टॉपिक है जो जनरली थ्योरी ऑफ मशीन या फिर हम बी वोकेशनल कोर्सेज की बात करें तो मैकेनिक्स ऑफ व्हीकल में भी ये टॉपिक पाया जाता है। तो आज हम इसे समझते हैं बिल्कुल सिंप्लीफाइड वे में कि आपको क्या होता है और इसकी इक्वेशन हम किस तरीके से डिराइव करते हैं। दैट्स ऑल अबाउट इट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video. Ackerman steering gear mechanism. जब भी हम गाड़ी को या किसी व्हीकल को टर्न करते हैं, किसी फोर व्हीलर व्हीकल को, तो उसके इनर एंड आउटर व्हील्स जो होते हैं वो डिफरेंट एंगल्स पे मूव करते हैं, क्योंकि जो उनका रेडियस होता है टर्निंग का वो डिफरेंट डिफरेंट होता है। जब भी हम किसी गाड़ी में बैठे हैं एज ए ड्राइवर और हमें उस गाड़ी को टर्न करना है तो हम जो मूव करेंगे वो इनर व्हील्स को मूव करेंगे, आउटर व्हील्स को हम मूव नहीं कर रहे। इनर व्हील्स किसी एक चेजिस पे लगे हुए हैं और उसकी वजह से आउटर व्हील्स मूव करेंगे। गॉट इट? तो दोनों के जो एंगल्स होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, तो हमें उन्हीं को फाइंड आउट करने के लिए ये पूरा Derivation करना होगा जो कि हम अभी आगे पढ़ेंगे। तो बेसिकली मैंने यही सिंप्लीफाइड वे में लिखा है कि Ackerman steering geometry is a geometric arrangement of linkages in the steering of a car और vehicle design to solve the problem of vehicles on the inside and outside of a turn needing to trace out circles of different radii. Got it? तो बेसिकली जो उनका टर्न होता है, टर्न के टाइम पे जो रेडियस होती है, जो उनका एंगल होता है रियर व्हील्स का और फ्रंट व्हील्स का, वो डिफरेंट होता है, तो हमें उन्हीं को फाइंड आउट करना होता है। जैसे कि मैंने डायग्राम में एक्सप्लेन किया है, यहाँ पर दो व्हील यहाँ पर ऊपर की तरफ दिखाई दे रहे हैं और दो व्हील यहाँ पर नीचे की तरफ दिखाई दे रहे हैं। ये हमारा रियर एक्सेल है, ये हमारा फ्रंट एक्सेल है, ये पूरा चीज का अरेंजमेंट है। जो हमारे रियर व्हील है उसको मैंने शो किया है आर डब्ल्यू की हेल्प से, और जो मेरा फ्रंट व्हील है मैंने उसको शो किया है एफ डब्ल्यू की हेल्प से। ओके, तो मैंने एज्यूम किया है कि जो यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस है वो है हमारा सी, एंड दो रियर व्हील के बीच की डिस्टेंस है उसको मैंने एज्यूम किया है ए, इसे हम व्हील ट्रैक भी कहते हैं। सिमिलरली इस डिस्टेंस को मैंने नाम दिया है बी, इसे बोला जाता है व्हील बेस। फ्रंट में क्या होगा, जैसे इन दोनों की पोजीशन एकदम स्ट्रेट है वैसे ही इनकी पोजीशंस भी होगी, लेकिन यहाँ पर मैंने एक रेड एरो से शो किया है कि हम इस व्हीकल को राइट टर्न दे रहे हैं। जब हम इसको राइट में टर्न देंगे तो जो पोजीशन इसकी यहाँ पर होनी चाहिए थी वो कहाँ पर चली जाएगी, यहाँ चली जाएगी। सिमिलरली इस वाले व्हील की पोजीशन यहाँ पर होनी चाहिए थी, लेकिन हमने उसको राइट टर्न किया इसलिए वो कहाँ टर्न होके यहाँ पर आ गई। क्लियर? ये बेसिक जो मैंने ब्लैक पेन से शो किया है, इतना ज्योमेट्री आप लोगों का क्लियर हो चुका होगा। अब हम आगे बात करते हैं कि इसका जो एक्सिस है उसको मैंने एक्सटेंड किया है। सिमिलरली जो इस वाले फ्रंट व्हील का जो एक्सिस है मैंने इसको भी आगे एक्सटेंड किया है।
इस पॉइंट को भी, इस लाइन को भी मैंने आगे एक्सटेंड कर दिया है। अब मैंने एज्यूम किया कि जो ये फ्रंट व्हील है उसका एंगल मैंने एज्यूम कर लिया फाई है। आप कुछ भी एज्यूम कर सकते हैं सिंपली वे में। अगर कोई दूसरा फ्रंट व्हील है उसका मैंने एंगल एज्यूम कर लिया थीटा। अगर ये एंगल थीटा होगा तो ऑब्वियसली ये वाला एंगल भी थीटा ही होगा, because they are alternating angle. And same way अगर ये एंगल फाई है तो ये एंगल भी क्या होगा, फाई होगा। इतना हमें समझ में आ गया है। अब हम अपनी नोटेशन एक बार कर लेते हैं। A B C D, sorry A B C हमारा ये है, बी हमारा ये है, ए हमारा व्हील ट्रैक है। यहाँ पर मैंने नोटेशन दे दिया है जे, यहाँ पर मैंने नोटेशन दे दिया है आई। अब हमें इक्वेशन प्रूफ करनी है कि जो SteeringMechanism की जो इक्वेशन होती है वो क्या होती है, हम कैसे इनके एंगल्स फाइंड आउट करेंगे। तो मैंने एक एक करके ट्रायंगल एज्यूम करने हैं और वैल्यूज निकालते जानी है। मैं ट्रायंगल की बात कर रही हूँ आई बी जे, आई बी जे। इस अगर ट्रायंगल को लेकर चले और कॉट थीटा की वैल्यू मुझे निकालनी है तो आप निकाल सकते हैं easily. L A L upon K K rule लगाना है, क्या हो जाएगा, B J upon I J. Clear. Similarly हमें एक और ट्रायंगल एज्यूम करना है आई ए एंड जे। यहाँ पर मुझे वैल्यू निकालनी है कोट फाई की, वही same A J upon I J. Clear. अब ए जे को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा ए जे है, हमने इसे स्प्लिट कर लिया A B plus B J. उसके बाद में हम उसको A B upon I J plus B J upon I J simply लिख सकते हैं। तो हमारा B J upon I J हमें सिमिलर सिमिलर लग रहा है, कुछ देखा देखा लग रहा है। तो इक्वेशन फर्स्ट की तरफ अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये किसके बराबर है, कॉट फाई के बराबर है। तो इस तरीके से हमारे पास में इक्वेशन आ जाती है cot phi minus cot theta is equal to C upon B. यही हमारी करेक्ट स्टीयरिंग इक्वेशन है जो कि हमें प्रूफ करनी थी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो please like, share and subscribe. आगे मिलते हैं एक नई वीडियो में। Thank you so much.